US government की तरफ से एक बहुत important update आ दीए वो लोग एक meeting करने वाले 19th July को जहां पर वो लोग discuss करेंगे stable coins के बारे में बतलब stable coins यहां पर क्या होते है? USDT, BUSD, USDC आपको पता होगा दोस्तों आज की वीडियो में उसके बारे में discuss करने वाले हूँ, साथ साथ मैं एक बहुत बड़ी चीज एक्सपोस करने वाले हूँ क्या है? USDT क्यूं सबसे बड़ा scam है? उसके बारे में बात करने वाले हूँ दोस्तों यह internal चीज आपको कोई नहीं बताएगा, बट मैं यहां पर प्रूफ के साथ आपको यहां पर दिखाने वाला हूँ तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज्यादे important रहने वाले, अगर आप cryptocurrency market में invest करते हो, आप USDT definitely यहां पर आपके पास होगा और अगर आपके पास USDT है, यह कभी भी यहां पर crackdown हो सकता है, और जिस दिन यहां पर USDT crackdown हुआ, उस दिन पूरी market उथल पुथल हो जाएगी तो दोस्तों आज का वीडियो पूरा देखिए, सारी चीजों को समझेए, और अपने हिसाब से यहां पर आप decision लीजिए क्रिप टॉकिंग यूट्यूब चैनल, चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों आई हूप, यहां पर आप मेरा जो screen है clearly देख पार हो, तो सबसे पहले आपको पहली चीज यह तो सबको पता होगी कि USDT का अगर आप coin market cap में देखो, तो उसका rank आता है third, मतलब पहले bitcoin, उसके बाद ethereum, उसके बाद USDT, यहां पर मैं अगर mark करके देखा हूँ, जिससे आपको चीजे समझने में easy हो, तो आप देखिए, यहां पर USDT, USDT का meaning क्या है, USDT एक stable currency है, stable digital currency, इसका मतलब USDT का price हमेशा US dollars के price से equal होना चाहिए, बट दोस्तों, reality क्या है, वो मैं आपको दिखाता हूँ, इसका मतलब क्या होता है, एक USDT अगर यहां पर digital currency में आए, तो कहीं ना कहीं, मतलब पीछे कहीं ना कहीं, उसके साथ एक US dollar attach होना चाहिए, जब लोगों को यहां पर sell करना होगा, तो लोग 100% bagged, सबसे पहले क्या बोला था, कि यहां पर एक print होगा, मतलब एक यहां पर digital asset, एक USDT market में आता है, उसके सामने जो USDT, मतलब तीधर company है, वो यहां पर एक US dollar का purchase करेगी, बट दोस्तों, अब वो पूरा, मतलब जब start हुआ था, तब कुछ और था, अब यह पूरा change हो यह graph आप देखिए, यहां पर अगर मैं mark करके दिखाऊं, तो जो cash है, cash कितना है, सिर्फ 3.87, इसका मतलब आप समझो कि अगर 100 USDT market में आते हैं, तो उसके सामने सिर्फ यहां पर 3.87 US dollars है, बाकी सब क्या है, यहां पर आप देखिए, जो 65%, 65.39 जो परसंट है, वो commercial paper है, दो नहीं पता, तो आप यहां पर देखिए, commercial paper is a common form of unsecured, यहां पर word देखिए, यह बिलकुल भी, USDT is not at all secure, it has 65% stored as a commercial paper, and यहां पर clearly लिखा हुआ है, commercial paper is a unsecured short term debt issued by a corporation, unsecured है, short term के लिए है, तो यह चीज़, और 65% आप समझो, it is a big amount, तो यहां पर आप देखिए, इसी हिसाब से, यहां पर उन लोगों ने पहले क्या बोला था, 100% backed, but अब यहां पर पूरा scenario change, सिर्फ 3.65% यहां पर US dollars उनके पास है, बाकी एसी सारी चीज़े, commercial paper है, और क्या क्या है, यहां पर देख सकते हैं, secured loan ली हुई है, 12% की, तो यह स इसे आपको यहां पर एक घर खरीदना है, तो कैसे directly किसी को आप gold नहीं दे सकते हैं, कि यहां पर एक kilo gold या दो kilo gold और मुझे इतनी जमीन दे दो, या इतना घर दे दो, आपको क्या करना होगा, gold को sell करना होगा, आपको यहां पर रुपे चाहिए, पैसे चाहिए, डोलर्स और वो डोलर्स का यूज करके आप घर खरीद सकते हो, तो यहां पर similar है, अगर आपको bitcoin खरीदना है, ethereum खरीदना है, या बाकी कोई crypto currency खरीदनी है, तो आपके पास जो amount है, उसको आपको convert करना होगा, एक stable currency में, जो यहां पर maximum लोग यूज करते है, USDT, और फिर USDT से आप buy कर सकते हो, bitcoin, ethereum, बाकी सारी चीजों से भी buy कर सकते हो, लेकिन most common method कौन सी है, USDT, तो अब यहां पर आपको पता चल डए होगा, कि USDT is very very risky, because यहां पर 65% तो commercial paper है, तो यही चीज में आपको बताना चाहता था, और यहां पर एक चीज में आपको दिखा दो, यहां पर आप द discuss stable coins, यहां पर आप देखिए, कब meeting है, 19th July, तो दोस्तों, बहुत सारे events आपको पता होगा, 18th July को यहां पर grayscale bitcoin unlock event है, 19th July को हमारा weekly candle भी close हो रहा है, 19th July को यह meeting भी है, यहां पर 21st July को Elon Musk और Jack Dorsey की meeting है, bitcoin event है, the B event, तो वो सारी चीज है, यहां पर हमारे लिए जो next 2-3 days है, वो बहुत ज्यादे important, मतलब next पूरा week जो है, वो एक बहुत ज्यादे important रहने वाले cryptocurrency market के लिए, और यहां पर यही week में, यहां पर बहुत सारे हमें changes देखने मिल सकते हैं, तो आप यहां पर carefully trade कीजिए, जो support line से मैंने आपको आगे बोला है, support से उपर entry लीजिए, resistance से accumulate कैसे करते हैं, वो मैंने आज अपने shorts channel पे एक video बना के दिया है, definitely देख सकते हो, link description में मिल जाएगी, तो दोस्तों, मैंने आपको यह तो बता दिया है, USDT is not safe, USDT is not secure, यहां पर हमने बोला, commercial paper 67% इसका मतलब क्या हुआ, वो unsecured है, short term के लिए है, तो आपको क्या use करना चा यहां पर 100% US dollar से backed हो, तो एसी कौन सी है, तो एक है BUSD, जो है Binance USD, Binance उसको support करता है, और दूसरा है USDC, USD coin, तो यह दोनों यहां पर stable coins है, तो अगर आप USDT use करते हो, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि आप यहां पर BUSD use करो, या फिर USDC use करो, क्योंकि आप खुद से यहां पर एक बार देख सकते हो, मैंने यहां पर सारे proofs तो आपको दिखा दिये, आपको USDT में रखना है, आपकी मर्जी है, बट अगर यहां पर आज कुछ होता है, मतलब आज USDT का, इसका मतलब क्या है, यहां पर आप अपने घर पे यहां पर एक printer मंगवा लो, और printer में पैसे उसक बाद लोगों पता चलेगा, कि आप यहां पर एक fake currency को print कर रहे थे, तो पूरा जो financial system है, वो हिल जाएगा, और वही चीज़ यहां पर USDT के साथ होने वाली है, बिकोज यहां पर secure बिलकुल भी नहीं है, commercial paper का use करते है, तो दोस्तों यही चीज़ आज के वीडियो में बतान नहीं है, bitcoin का price, definitely अगर आप long term के लिए hold करते हो, bitcoin को, तो definitely यहां पर आपको अच्छा खासा profit दे सकते है, उसके बारे में मैंने यहां पर proof आपको दिया हुआ, साथ साथ हमें bear market, कब start होगी, bear market होगी या नहीं, वो हमें पता चलेगा, 19th July को जब weekly candle close होते है, उसके बारे मे यहां पर देखो, आप सारी चीज़े समझो, और सारी चीज़े समझते हो, उसके बाद आप जो hard earned money हुए, उसके बाद ही यहां पर invest करो, because यहां पर अगर आप आँख बंद करके invest करोगे, दिमाग बंद करके invest करोगे, तो कोई भी यहां पर profit होने वाला नहीं है, but अगर आ आप सारी चीज़े, मैं जो वीडियो में बताता हूँ, वो सारी चीज़े, if you are understanding everything, then you will definitely book good profit from the cryptocurrency market, तो दोस्तों, और कोई questions है, definitely आप मुझे comment section में बता सकते हो, मुझे answer कर दूँगा, और दोस्तों, मेरा twitter account है, के यूर रोहित, उसको आप definitely follow कर सकते हो, मेरा instagram है, क्रेप्ट के यूर, उसके link description में मिल जाएगी, काफी सारे scammer से मेरे नाम से आपको message करेंगे, but अगर के यूर रोहित, क्रेप्ट के यूर के नाम से आपको message आता है, तो आपको समझ जाना है, कि वो सारे scammer से, और दोस्तों, होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर ये अपको